आप देख रहे हैं समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया में साई_न्यूज।
इस साल कब मनाई जाएगी SharadPurnima? 16 या 17 अक्टूबर को। SharadPurnima की कथा, पूजन विधि, सभी जानकारियां जानिए विस्तार से। आप देख, सुन और पढ़ रहे हैं समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की साई_न्यूज के धर्म प्रभाग में विभिन्न जानकारियों के संबंध में। शरद ऋतु में पड़ने वाली SharadPurnima का सनातन धर्म में बहुत ज्यादा महत्व है। इस साल SharadPurnima 16 या 17 अक्टूबर को मनाई जाएगी। इसको लेकर अनेक तरह की बातें प्रचलन में है। वैदिक पंचांग के अनुसार आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 16 अक्टूबर रात्रि 8:40 पर आरंभ होगी और इस तिथि का समापन 17 अक्टूबर शाम 4:55 पर हो जाएगी। SharadPurnima के दिन भगवान विष्णु के साथ साथ चंद्रदेव की भी उपासना की जाती है। इसलिए इस वर्ष SharadPurnima व्रत का पालन 16 अक्टूबर 2024 बुधवार के दिन किया जाएगा और इसी दिन कोजागरी पूजा भी की जाएगी। SharadPurnima 2024 चंद्रोदय समय जानिए। पंचांग में यह बताया गया है कि SharadPurnima के दिन चंद्र उदय शाम 5:05 पर होगा और चंद्रदेव की उपासना प्रदोष काल में कर सकते हैं। पितृपक्ष में अगर आप भगवान विष्णु जी की आराधना करते हैं और अगर आप विष्णु जी के भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय विष्णु देवा अथवा हरिओम तत्सत लिखना न भूलिए। अब जानिए SharadPurnima व्रत का क्या है महत्व। शास्त्रों में SharadPurnima के महत्व को विस्तार से बताया गया है। शास्त्रों में यह कहा गया है कि केवल SharadPurnima के दिन ही चंद्रमा सभी 16 कलाओं से पूर्ण रहता है। यह भी कहा गया है कि भगवान श्री कृष्ण ही केवल एक ऐसे योगी राज है जो 16 कलाओं से परिपूर्ण है। SharadPurnima के दिन भगवान विष्णु, भगवान श्री कृष्ण और माता लक्ष्मी की उपासना के साथ ही साथ चंद्रदेव की उपासना का भी विधान है। इस दिन चंद्रदेव को अर्घ्य देने के बाद ही व्रत का पालन किया जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से व्यक्ति के जीवन में सुख, समृद्धि और धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और सभी प्रकार की समस्याएं दूर हो जाती है। कहा जाता है आश्विन शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली इस पूर्णिमा के दिन अमृत की वर्षा होती है। इस दिन चंद्रमा हल्के नीले रंग का दिखाई देता है। इस दिन रात को खीर बनाकर चंद्रमा को खीर में देखा जाता है और फिर अगले दिन सुबह उसका सेवन किया जाता है। इसका सेवन करने से कई प्रकार के रोगों से निजात मिलती है या रोगों का असर कम होता है। जानकार विद्वानों की माने तो इस दिन चंद्रमा 16 कलाओं का होता है और इससे निकलने वाली किरणें अमृत समान मानी जाती है। इसीलिए खीर में चंद्रमा की किरणें पड़ने से यह कई गुना लाभकारी हो जाती है। आथ दूध या खीर को चंद्रमा के प्रकाश में रखकर इसका सेवन किया जाता है। इस संबंध में यह भी माना जाता है कि किसी दिव्य औषधि को खीर में मिलाकर SharadPurnima की रात चंद्रमा की किरणों में रखने से उसके औषधीय गुण तो कई गुना बढ़ ही जाते हैं, इसके अलावा दूध में भरपूर मात्रा में पाया जाने वाला लैक्टिक एसिड, चांद की किरणों से मिलने वाला अमृत तत्व तथा चावलों में पाए जाने वाला स्टार्च के कारण यह खीर शरीर के लिए काफी फायदेमंद होती है। चांदी के बर्तन में रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है। आथ यदि खीर को चांदी के बर्तन में भरकर SharadPurnima की रात बाहर खुले आसमान में रखा जाए तो वो और भी अधिक लाभदायी होती है। अब जानिए इसके सेवन से होने वाले सेहत के लाभ के बारे में। जानकारों का कहना है कि दमा रोग से पीड़ित मरीजों को शरद पूनम की खीर का सेवन जरूर करना चाहिए। इस खीर को चांद की रोशनी में रखकर सुबह 4 बजे इसका सेवन करने की सलाह दी जाती है। साल भर में शरद पूनम का दिन दमा रोगियों के लिए अमृत के समान माना जाता है। आंखों की रोशनी के लिए है लाभकारी। SharadPurnima के दिन खीर का सेवन तो किया जाता है, साथ ही चांद की रोशनी में 100 बार सुई में धागा पिरोने की परंपरा भी है। कहा जाता है ऐसा करने से आंखों की रोशनी तेज होती है। इस दिन खीर का सेवन करने से आंखों से संबंधित परेशानी दूर होती है। चंद्रमा को एकटक देखने पर आंखों की रोशनी बढ़ती है। चर्म रोगों में लाभ। SharadPurnima की रात को चंद्रमा घुली हुई खीर खाने से चर्म रोग में आराम मिलता है। त्वचा संबंधी समस्या से जूझ रहे हैं तो इस दूध का सेवन करें। त्वचा की देखभाल के साथ त्वचा की चमक भी बढ़ जाती है। दिल का रखे ख्याल। हृदय रोगियों के लिए भी यह खीर का सेवन करना फायदेमंद होता है। इस दिन खासकर चांदी के बर्तन में खीर या दूध रखना चाहिए, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है और विषाणु भी दूर होते हैं। साथ ही उक्त रक्तचाप में भी आराम मिलता है। मलेरिया से लाभ। इन दिनों मौसम ठंडा गर्म होने पर मच्छरों का प्रकोप भी बढ़ जाता है, जिससे मलेरिया का खतरा होता है। हालांकि बैक्टीरिया उपयुक्त वातावरण में पनपते हैं, लेकिन बैक्टीरिया जब पित्त के संपर्क में आते हैं तो वह धीरे धीरे पूरे शरीर में फैलने लगता है। पित्त को नियंत्रित करना जरूरी होता है, जिससे मलेरिया की चपेट में आने से बच सकते हैं। इसलिए इस मौसम में खीर को खाने की परंपरा है। जानकार विद्वान यह भी बताते हैं कि SharadPurnima के दिन माता लक्ष्मी जी की पूजा का विधान है। इस दिन कुछ कार्यों को करने की मनाही है, इसलिए इस शुभ दिन पर भूलकर भी कुछ काम ना करें। धार्मिक मान्यता है कि इन गलतियों से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है, जिससे लोगों को जीवन धन की तंगी और दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि SharadPurnima के दिन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। उनमें प्रमुख है तामसिक भोजन का सेवन ना करें। SharadPurnima के दिन मांस मदिरा के सेवन से बचना चाहिए, जैसे मांस, मटन, चिकन या मसालेदार भोजन, लहसुन, प्याज आदि से बचना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। दूध का लेन देन न करें। मान्यता है कि SharadPurnima के दिन दूध न तो खरीदना चाहिए और नहीं बेचना चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमजोर होती है और व्यक्ति को जीवन में चिंताओं का सामना करना पड़ता है। काले रंग के कपड़े पहनने से बचें। मान्यता है कि SharadPurnima के दिन काले रंग के कपड़े नहीं पहनना चाहिए। इस दिन सफेद रंग के कपड़े पहन सकते हैं। गृहक्लेश न हो तो बेहतर होगा। SharadPurnima के दिन घर में किसी से बहस करने से बचे। मान्यता है कि इस दिन घर में ज्यादा लड़ाई झगड़ा होने से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है, जिससे परिवार के सदस्यों को धन की तंगी का सामना करना पड़ता है। सुहागिन महिला का सम्मान करें। मान्यता है कि पूर्णिमा के दिन घर आई सुहागिन महिला को खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। सुहागिन स्त्री को सत्कार करना चाहिए और उन्हें दान देकर ही घर से विदा करे। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और साल भर अपनी कृपा बनाए रखती है। इस समय दान से बचें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार SharadPurnima के दिन सुबह दान पुण्य के कार्यों का सबसे शुभ समय माना गया है, लेकिन सायंकाल के समय दान नहीं करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से व्यक्ति को आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इस दिन किसी भी हालत में आप शराब का सेवन न करें, क्योंकि इस दिन शराब का दिमाग पर बहुत गहरा असर होता है। इससे शरीर पर ही नहीं, आपके भविष्य पर भी दुष्परिणाम हो सकते हैं। इस दिन क्रोध नहीं करना चाहिए। वैज्ञानिकों के अनुसार इस दिन चंद्रमा का प्रभाव काफी तेज होता है। इन कारणों से शरीर के अंदर रक्त में न्यूरॉन सेल्स क्रियाशील हो जाते हैं और ऐसी स्थिति में इंसान ज्यादा उत्तेजित या भावुक रहता है। एक बार नहीं, प्रत्येक पूर्णिमा को ऐसा होता रहता है तो व्यक्ति का भविष्य भी उसी अनुसार बनता और बिगड़ता रहता है। जिन्हें मंदाग्नि रोग होता है या जिनके पेट में चय उपचय की क्रिया शिथिल होती है, तब अक्सर सुनने में आता है कि ऐसे व्यक्ति भोजन करने के बाद नशा जैसा महसूस करते हैं और नशे में न्यूरॉन सेल शिथिल हो जाते हैं, जिससे दिमाग का नियंत्रण शरीर पर कम, भावनाओं पर ज्यादा केंद्रित हो जाता है। आथ भावनाओं में बहे नहीं, खुद पर नियंत्रण रखकर व्रत करें। चांद का धरती के जल से संबंध है। जब पूर्णिमा आती है तो समुद्र में ज्वार भाटा उत्पन्न होता है, क्योंकि चंद्रमा समुद्र के जल को ऊपर की ओर खींचता है। मानव के शरीर में भी लगभग 85% जल रहता है। पूर्णिमा के दिन इस जल की गति और गुण बदल जाते हैं।
8 इस दिन जल की मात्रा और उसकी स्वच्छता पर विशेष ध्यान दें। अन्य सावधानियां जो इस दिन बरतना चाहिए, उसमें इस दिन पूर्ण रूप से जल और फल ग्रहण करके उपवास रखें। यदि इस दिन उपवास नहीं रख रहे हैं तो इस दिन सात्विक आहार ही ग्रहण करें तो ज्यादा बेहतर होगा। इस दिन काले रंग का प्रयोग न करें और न ही नकारात्मक बातें सोच। अब जानिए इस दिन क्या करें। SharadPurnima के चांद में छत या गैलरी पर चांद की रोशनी में चांदी के बर्तन में दूध को रखा जाता है। फिर उस दूध को भगवान को अर्पित करने के बाद पिया जाता है। कुछ लोग पूर्ण चंद्रमा के आकाश के मध्य स्थित होने पर उनका पूजन करते हैं और खीर का नैवेद्य अर्पण करने के बाद रात को खीर से भरा बर्तन खुली चांदनी में रखकर दूसरे दिन उसका भोजन करते हैं। इस दिन घर में माताएं ज्यादा दूध लेती है, फिर दिन भर उसे ओटाती या उकालती घोटती रहती है। फिर उसमें केसर, मेवा आदि डालने के बाद रात को छत पर ले जाकर चंद्रमा को उसका प्रसाद चढ़ाकर उसका पूजन करती है। फिर चांदी का पतीला चंद्र प्रकाश में रख दिया जाता है ताकि चंद्र किरणों से बरसता अमृत उसमें समा जाए। अंत में उसे पिया जाता है। SharadPurnima पर मां लक्ष्मी, चंद्रदेव, भगवान शिव, कुबेर और भगवान श्री कृष्ण की आराधना की जाती है। SharadPurnima की रात में की गई चंद्र पूजन और आराधना से साल भर के लिए लक्ष्मी और कुबेर की कृपा प्राप्ति होती है। SharadPurnima की रात में हनुमान जी के सामने चौमुखा दीपक जला। इसके लिए आप मिट्टी का एक दीपक ले और उसमें तेल या घी भरे। इससे आपको हनुमान जी की विशेष कृपा प्राप्त होगी। शास्त्रों में कहा गया है कि हर पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष पर मां लक्ष्मी का आगमन होता है। आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर पीपल के पेड़ के सामने कुछ मीठा चढ़ाकर जल अर्पित करें। कहते हैं कि सफल दाम्पत्य जीवन के लिए पूर्णिमा के दिन पति पत्नी दोनों को ही चंद्रमा को दूध का अर्घ्य अवश्य ही देना चाहिए। इससे दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहती है। किसी भी विष्णु लक्ष्मी मंदिर में जाकर इत्र और सुगंधित अगरबत्ती अर्पित करनी चाहिए और धन, सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की देवी मां लक्ष्मी से अपने घर में स्थायी रूप से निवास करने की प्रार्थना करें। यदि कुंडली में चंद्र ग्रहण है तो यह दिन उसे हटाने का सबसे अच्छा दिन है। इस दिन चंद्रमा से संबंधित चीजें दान करना चाहिए या इस दिन खुलकर लोगों दूध बांटना चाहिए। इसके अलावा 6 नारियल अपने ऊपर से वार कर किसी बहती नदी में प्रवाहित करना चाहिए। इस दिन SharadPurnima की व्रत कथा सुनने के बाद व्रत का विसर्जन किया जाता है। व्रत कथा सुनने से जहां व्रत का लाभ मिलता है, वहीं संतान सुख की प्राप्ति भी होती है। पितृपक्ष में अगर आप भगवान विष्णु जी की आराधना करते हैं और अगर आप विष्णु जी के भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय विष्णु देवा अथवा हरिओम तत्सत लिखना न भूलिए। यहाँ बताए गए उपाय, लाभ, सलाह और कथन आदि सिर्फ मान्यता और जानकारियों पर आधारित है।
यहाँ यह बताना जरूरी है कि किसी भी मान्यता या जानकारी की समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया के द्वारा पुष्टि नहीं की जाती है। यहाँ दी गई जानकारी में निहित जानकारी विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषियों, पंचांग, प्रवचनों, मान्यताओं, धर्म ग्रंथों, दंतकथाओं, किंवदंतियों आदि से संग्रहित की गई है। आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो या आलेख को अंतिम सत्य अथवा दावा न माने एवं अपने विवेक का उपयोग करें। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया पूरी तरह से अंधविश्वास के खिलाफ है। किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह ले। अगर आपको समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया में खबरें आदि पसंद आ रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करें। हम नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।